ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर्मिंद्र शास्त्री आज आपको बताने जा रहे हैं देनिक महाभाग इशाली राशियां 14 मई 2019 मंगलवार का दिन है वैशात मास के शुक्रपक्ष की डस्मीति थी है पुर्वा फालवुनी नक्षत्र एवं सिंग रासी में चंद्रमा बिद ज्यादा वश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुव मांगलिक या नया कारी आपको शुरू नहीं करना चाहिए राहुकाल में किसी भी प्रकार का शुवकारी करना वर्जित माना गया है ग्रह गोचर की यदि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरीदेव मेस रासी में चंद्रमा जोकी सिंग रासी में मंगल ग्रह मितुन राशी में बुद्ध मेस रासी में गुरोदेव ब्रहसपती व्रश्चिक रासी में शनी धनु राशी में रहू मितुन एवं केतु धनु राशी में रहेंगे। इस ग्रह गोचर के अनुसार मितुन, सिंग, व्रश्चिक, धनु और कुम्ब इन पांच राशी वालों की आमदानी बढ़ने का योग है। इनके आई के सोर्से बढ़ सकते हैं, एक से अधिक आमदानी के स्रोत इनके होने वाले हैं। या फिर इनकी नोकरी में इनकी सेलरी बढ़ने का भी योग बन सकता है। करिक्षित्र में एक नया लाब, नई उन्नती इनको दिखाई देगी। तो मित्रो हमने जो ग्यानवर्धक जानकारिया आपको दी है, उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्टन, साधर धन्यवाद